DD Kisan, बदलते भारत की शान।
नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे लाइव फोन इन कार्यक्रम हेलो किसान में। अपने इस कार्यक्रम में हम बात करते हैं खेती किसानी की, पशुपालन की और साथ ही साथ किसानों से जुड़ी उनके हित की योजनाओं के बारे में। और इस कार्यक्रम में हमारे साथ जुड़ते हैं तमाम विषयों पर विशेषज्ञ जो आपके हर सवालों का जवाब देते हैं और साथ ही देते हैं सलाह। और हम आपको बता दें कि आज के जो विषय हैं वो है स्ट्रॉबेरी की खेती, साथ ही साथ हम बात करेंगे मधुमक्खी पालन को लेकर। दोनों विषय पर आप कोई सवाल पूछना चाहते हैं, प्रश्न पूछना चाहते हैं तो आप हमारे टोल फ्री नंबर पर कॉल कर सकते हैं। कोई भी प्रश्न आप पूछ सकते हैं, जो भी आपके आ, मन में आ रहा हो वो प्रश्न आप पूछ सकते हैं। टोल फ्री नंबर है one eight zero zero one one three zero six zero. एक और नंबर आपको बता देते हैं one eight zero zero one one three zero six one. तो टोल फ्री नंबर पर आप हमें कॉल कर सकते हैं, प्रश्न पूछ सकते हैं। इसके साथ ही आप व्हाट्सएप पर भी कोई मैसेज देना चाहते हैं, प्रश्न पूछना चाहते हैं या तस्वीर भेजना चाहते हैं या वॉइस मैसेज भेजना चाहते हैं तो आप भेज सकते हैं। नंबर है eight eight zero zero five two zero seven one seven. तो ये व्हाट्सएप नंबर है, इस पर भी आप कॉल कर सकते हैं, अपना प्रश्न पूछ सकते हैं। इसके अलावा आपको बता दें कि आप अपना प्रश्न हमको ईमेल भी कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है hello Kisan two zero one five at the rate Gmail dot com. तो इस पर आप ईमेल कर सकते हैं, अपना प्रश्न भेज सकते हैं। तो आपके हर सवाल का जवाब देने के लिए हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं विशेषज्ञ, साथ ही डिजिटल प्लेटफॉर्म से भी हमारे साथ जुड़ेंगे विशेषज्ञ जो कि आपके हर सवाल का जवाब देंगे। तो सबसे पहले हम आपको इंट्रोड्यूस करा देते हैं अपने जो विशेषज्ञ हैं जो हमारे साथ मौजूद हैं उनसे। सबसे पहले हम आपको लिए चलते हैं डॉक्टर आर एम शर्मा के पास, जो कि आपको बता दें कि फल संभाग विभाग आईएआरआई पूसा नई दिल्ली से हैं। और इसके साथ ही हमारे साथ जो दूसरे विशेषज्ञ हैं वो जुड़ी हैं पूनम श्रीवास्तव जी, जो कि आपको बता दें कि प्रोफेसर हैं कीट विज्ञान में विश्वविद्यालय पंतनगर से। तो पूनम जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। आरएम सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। तो दोनों विशेषज्ञ हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अगर आपका कोई सवाल है तो आप वो सवाल हमसे पूछ सकते हैं, बात कर सकते हैं। कोई सलाह है आपको जो लेनी है वो सलाह आप ले सकते हैं। हर सवाल का जवाब हमारे विशेषज्ञ आपको देंगे। तो सर, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं स्ट्रॉबेरी को लेकर। स्ट्रॉबेरी को लेकर कोई इम्पॉर्टेंट जो जानकारी है जो आप हमारे किसानों को देना चाहेंगे कि कहाँ पर ये खेती की जा सकती है, किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए, किस तरह से की जा सकती है?
देखिए, स्ट्रॉबेरी अगर बेसिकली देखा जाए तो ये पहाड़ी फल माना जाता था, लेकिन अब जो है मैदानी क्षेत्र हैं जहाँ पर थोड़ी ठंड होती है उत्तर भारत में या महाराष्ट्र के कुछ क्षेत्रों में, तो इसकी बहुत अच्छी खेती की जा रही है और इससे अच्छी आय भी कमाई जा रही है।
हम्म।
तो स्ट्रॉबेरी अब एक ऐसा फल हो गया है कि जिसको मैदानी क्षेत्रों में भी सफलतापूर्वक उगाया जा रहा है।
हम्म।
बस थोड़ा सीजन का फ़र्क रहता है कि जो पहाड़ के जो फल आते हैं वो वो आते हैं अप्रैल मई जून में आते हैं, निर्भर करता है किस ऊंचाई पर उनको ग्रो किया जा रहा है।
हम्म। जी। हम्म।
और मैदानी क्षेत्रों में जो फल आते हैं वो जनवरी फरवरी और पंद्रह मार्च तक आते हैं, क्योंकि जैसे ही पंद्रह मार्च के बाद तापमान बढ़ना शुरू हो जाता है तो इसके फिर गर्मी में इसके पौधे सर्वाइव नहीं कर पाते।
हम्म।
तो इस तरह से दोनों ही स्थानों पर इसकी खेती की जा सकती है।
हम्म।
और मैं खास करके बताना चाहूँगा कि स्ट्रॉबेरी की जो व्यावसायिक खेती है महाराष्ट्र में बहुत बड़े स्तर पर की जा रही है और वहाँ पे उनको उन्होंने उसका जीआई भी रजिस्टर करा लिया और थोड़ी सी मात्रा में वो उसको अब एक्सपोर्ट भी करने लगे हैं।
जी। हम्म।
तो इसकी खेती अब कई प्रदेशों में हो रही है।
जी।
तो हमारे किसान भाई जहाँ थोड़ी सी ठंड है, दिसंबर जनवरी के महीने में पड़ती, वहाँ पे इसकी खेती सफलतापूर्वक कर सकते हैं और ज़्यादा आय कमा सकते हैं।
हम्म, ठीक है, क्योंकि अ, सर स्ट्रॉबेरी पर बात करने के लिए बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे विषय हैं, टॉपिक है, प्रश्न है। इस इन सब चीज़ों को एक साथ अगर हम एक फ्रेम में रखें तो उसके लिए एक रिपोर्ट हम अपने जो दर्शक हैं उनको दिखा देते हैं ताकि वो अपने प्रश्न पूछ सकते हैं और भी जानकारी ले सकते हैं। तो एक रिपोर्ट आपको दिखा देते हैं।
स्ट्रॉबेरी की खेती आमतौर पर ठंडे इलाकों में की जाती है। देश के कई हिस्सों जैसे नैनीताल, देहरादून, हिमाचल प्रदेश और महाराष्ट्र आदि में स्ट्रॉबेरी की खेती व्यावसायिक तौर पर की जाती है। पर्वतीय इलाकों में पौध की रोपाई का काम जुलाई, अगस्त और मैदानी इलाकों में सितंबर और अक्टूबर में किया जाता है। किस्मों का चयन अपने इलाके के हिसाब से करें। स्ट्रॉबेरी की खेती के लिए खेत में जरूरी खाद, उर्वरक देने के बाद बेड बनाने के लिए बेड की चौड़ाई 2.5 से 3 फीट रखें और बेड से बेड की दूरी डेढ़ फीट रखें।
बेड तैयार होने के बाद उस पर टपक सिंचाई की पाइपलाइन बिछा दें। पौधे लगाने के लिए प्लास्टिक मल्चिंग में 20 से 30 सेंटीमीटर की दूरी पर छेद करें। स्ट्रॉबेरी का पौधा काफ़ी नाजुक होता है, इसलिए उसे समय-समय पर खाद और उर्वरक देना ज़रूरी होता है। सिंचाई की बात करें तो स्ट्रॉबेरी के पौधे के लिए उत्तम गुणवत्ता का पानी होना चाहिए। पौधों को लगाने के तुरंत बाद सिंचाई करना ज़रूरी है। सिंचाई टपक सिंचाई से करना बेहतर रहता है। स्ट्रॉबेरी की तुड़ाई की बात करें तो जब फल का रंग 70% असली हो जाए तो तोड़ लें। अगर बाजार दूरी पर है तो थोड़ा सख्त फल तोड़ें। तुड़ाई अलग-अलग दिनों में करें। तुड़ाई के समय स्ट्रॉबेरी के फल को नहीं पकड़ें, बल्कि ऊपर से पकड़कर तुड़ाई करें। कुल मिलाकर सही समय और सही तरीके से की गई स्ट्रॉबेरी की खेती आपको अच्छा मुनाफा दे सकती है।
तो स्ट्रॉबेरी पर आपने ये रिपोर्ट देखी और ज़्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारे साथ में मौजूद हैं सर, और ये आपके हर प्रश्न का, हर सवाल का जवाब देंगे और सलाह देंगे। और फिलहाल हम आपको बता दें कि जो हमारा दूसरा टॉपिक है मधुमक्खी पालन, उसको लेकर भी बात कर लेते हैं। पूनम श्रीवास्तव जी हमारे साथ लगातार बनी हुई है। मैम, आपसे जानेंगे कि मधुमक्खी पालन के लिए क्या करना चाहिए, कौन लोग मधुमक्खी का पालन कर सकते हैं, क्या कुछ बेनिफिट्स हैं, संक्षेप में आपसे जानना चाहेंगे थोड़ा।
जी बिल्कुल, मधुमक्खी पालन कोई भी कर सकता है। अगर हम बात करें कि ग्रीन बिज़नेस यानी हरित व्यवसाय, तो मधुमक्खी पालन एक बहुत ही उत्तम व्यवसाय है, जिससे प्राकृतिक स्रोतों की ना तो कोई हानि होती है, बल्कि ये हमारे पर्यावरण के लिए भी बहुत ही उपयोगी है।
जी। जी।
इससे आप हनी ले सकते हैं, शहद ले सकते हैं, परागकण ले सकते हैं, जो कि प्रोटीन का एक बहुत अच्छा सोर्स है।
हम्म।
प्रोपोलिस ले सकते हैं, जो कि एंटी एलर्जिक दवाइयों के रूप में प्रयोग किया जाता है।
जी।
रॉयल जेली जो कि एक बहुत ही अच्छी आयुवर्धक you can say बहुत ही पौष्टिक पदार्थ है अपने आप में और मोम भी ले सकते हैं मोमबत्ती उद्यापन के लिए और सबसे इम्पोर्टेंट परागण क्रिया अच्छी बहुत होती है और परागण क्रिया जब आप स्ट्रॉबेरी की बात कर रही थे, डॉक्टर शर्मा ने बताया स्ट्रॉबेरी के लिए पॉलिनेशन परागण के मधुमक्खी का होना बहुत आवश्यक है और इसे कोई भी कर सकता है, वृद्ध हो, महिला, बच्चा, कोई भी मधुमक्खी पालन कर सकता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म, ठीक है पूनम जी, ठीक है, आपके पास लौटेंगे और इस विषय पर और भी ज़्यादा बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आपको मधुमक्खी पालन को लेकर एक रिपोर्ट दिखा देते हैं।
छोटे।
भारत की विविध कृषि जलवायु परिस्थितियों में मधुमक्खी पालन के लिए पर्याप्त संभावनाएँ हैं। बेरोजगार युवकों के लिए मधुमक्खी पालन और शहद उत्पादन रोजगार का एक अच्छा जरिया है। दरअसल मधुमक्खी पालन खेती से जुड़ा एक व्यवसाय है। मधुमक्खी पालन के लिए आपको अलग से कुछ करने की जरूरत नहीं होती है। खेती के साथ साथ भी आप मधुमक्खी पालन कर सकते हैं। मधुमक्खी पालन करने के लिए कुछ खास बातों का पता होना जरूरी है, जैसे मधुमक्खी पालन कब और कहाँ करना अच्छा रहता है और इसका तरीका क्या है। जिन इलाकों में फूलों, सब्जियों और फलों की खेती होती है, ऐसी जगह पर मधुमक्खी पालन करना ज़्यादा फायदेमंद रहता है। मधुमक्खी पालन करने वाली जगहों में साफ पानी और ताज़ी हवा होना ज़रूरी है, लेकिन नमी नहीं होनी चाहिए। मधुमक्खी पालन के लिए जनवरी से मार्च तक और नवंबर से फरवरी तक का समय सही रहता है। मधुमक्खी पालन व्यवसाय के लिए चार तरह की मधुमक्खियां पाली जाती हैं: Apis mellifera, Apis indica, Apis dorsata और एपिस फ्लोरिया। इस व्यवसाय के लिए एपिस मेलीफेरा मक्खियां ही अधिक शहद उत्पादन करने वाली होती हैं। ये स्वभाव में शांत होती हैं। इन्हें डिब्बों में आसानी से पाल सकते हैं। इस प्रजाति की रानी मक्खी में अंडे देने की क्षमता भी ज्यादा होती है। कृत्रिम रूप से इन्हें पालने के लिए लकड़ी के बक्सों का इस्तेमाल किया जाता है। मधुमक्खियों को पालने के लिए मौन गृहों का इस्तेमाल किया जाता है। मौन गृह लकड़ी का एक खास तरह का बक्सा होता है। ये मधुमक्खी पालन में सबसे अहम उपकरण होता है। मधुमक्खी पालन के महत्व को ध्यान में रखते हुए कृषि मंत्रालय द्वारा इसे बढ़ावा देने के खूब प्रयास किए जा रहे हैं, जिसमें केंद्रीय वित्त पोषित योजना राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन व शहद मिशन भी सम्मिलित है। इसे आत्मनिर्भर भारत योजना के तहत वैज्ञानिक मधुमक्खी पालन के समग्र प्रचार व विकास की मीठी क्रांति के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए शुरू किया गया है।
तो मधुमक्खी पालन को लेकर आपने एक रिपोर्ट देखी। अब वापस आ जाते हैं हमारे टॉपिक स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर, जिस पर लगातार दर्शकों के कॉल हमारे पास आ रहे हैं और उनमें से एक दर्शक ने अपना सवाल भी भेजा है। दिनेश पाटीदार ने अपना सवाल भेजा है, जो कि तालीदाना से रतलाम जिले से हैं। उनका कहना है, पूछना है कि हमारे यहाँ स्ट्रॉबेरी कब लगानी चाहिए और इसके लिए कौन सा मौसम सबसे उपयुक्त है और साथ ही साथ क्या कुछ तापमान होना चाहिए स्ट्रॉबेरी की खेती के लिए। सर
देखिए, जैसा कि मैंने कहा कि जहाँ भी जिस स्थान पर दिसंबर जनवरी में थोड़ी सी ठंड पड़ती है, क्योंकि इसको फूल खिलने के लिए ठंड की आवश्यकता होती है, तो अगर रतलाम वाली जगह पे अगर सर्दियों में तापमान अगर आठ, दस या बारह डिग्री सेंटीग्रेड तक आ जाता है तो वहाँ पे इसकी खेती की जा सकती है।
हम्म। जी।
और इसका जो सही लगाने का समय है मैदानी क्षेत्रों में, वो जितनी जल्दी आप लगाएं, मतलब अगर सितंबर के आखिरी हफ्ते में आप लगा देंगे, क्योंकि उपज का सीधा संबंध इसकी रोपण समय से होता है कि अगर जितनी जल्दी आप लगाएंगे पौधे का विकास उतना ही ज़्यादा होगा और उससे उत्पादन भी उतना ही ज़्यादा मिलेगा।
हम्म। हम्म।
तो उत्तर भारत में हम कहते हैं कि अक्टूबर का महीना, <clears throat> क्योंकि इसमें दो तरह के पौधे लगाए जाते हैं, एक तो वो पौधे होते हैं जो जिनको हम बेयर रूटेड कहते हैं, जो उखाड़ के लगाए जाते हैं, तो उनको लगाने के लिए हम अक्टूबर के महीने में कहते हैं कि आठ दस अक्टूबर के आसपास आपका रोपण हो जाना चाहिए, ताकि अक्टूबर में गर्मी रहती तो पौधे का विकास ठीक होगा और November में भी तापमान धीमे धीमे कम होता है, तो जितने जितना ज़्यादा पौधे का विकास होगा उतनी ही आपकी उपज ज़्यादा मिलेगी।
हम्म। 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 जी।
तो अगर अगस्त सितंबर में, जैसे दूसरे तरह के पौधे होते हैं जिनको प्लग प्लांट कहते हैं, जो किसी कंटेनर में आते हैं, जिनकी जड़ें कवर होती हैं मीडिया से, उनको आप सितंबर के आखिरी हफ्ते में भी लगा सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर सितंबर के आखिरी हफ्ते में आप स्ट्रॉबेरी लगा सक, लगाते हैं तो निश्चय ही उसका जो उत्पादन है वो दिसंबर के महीने से प्रारंभ हो जाएगा और दिसंबर के अंतिम सप्ताह में क्रिसमस डे पे या नए साल के नए आगमन पे इसका रेट बहुत ज़्यादा रहता है, चार सौ पाँच सौ रुपये के जी तक जाता है।
जी। हम्म। हम्म। हम्म।
तो आप जितनी जल्दी स्ट्रॉबेरी लगाएं उतना बेहतर है, अन्यथा अक्टूबर का महीना इसके लिए उत्तम माना जाता है अगर आप बेयर रूटेड प्लांट्स लगा रहे हैं।
हम्म। ठीक है, एक कॉलर हमारे साथ जुड़े हुए हैं बाराबंकी से, नंदराम जी सर, नंद स्वरूप, नंद स्वरूप जी, क्या प्रश्न है आपका? नंद स्वरूप जी, आपकी आवाज़ हम तक सही तरीके से नहीं आ पा रही है। एक अपील है हमारी दर्शकों से कि जब भी आप हमें कॉल करें तो अपने टेलीविज़न का जो वॉल्यूम है उसे बिल्कुल डाउन कर दीजिए, और दूसरा कि जब आप हमें कॉल करते हैं तो नेटवर्क, नेटवर्क वाले क्षेत्र में आकर कॉल करें, इससे आपका जो सवाल है वो हम तक आ पहुंचेगा और हम आपको उसी सवाल के अकॉर्डिंग जो है आंसर दे पाएंगे। जो हमारे साथ विशेषज्ञ मौजूद हैं वो आपके सवालों का तभी जवाब दे पाएंगे। सर, आपसे जानना चाहेंगे, जैसा कि अभी हम स्ट्रॉबेरी को लेकर बात कर रहे थे, ये भी जानना चाहेंगे कि कितनी किस्म की जो स्ट्रॉबेरीज हैं वो होती हैं जिनकी खेती की जा सकती है?
देखिए, हर फल की अपनी अपनी बहुत सारी प्रजातियां होती हैं, चाहे वो आम हो, नींबू वर्गीय फल हो, स्ट्रॉबेरी हो।
हम्म।
तो स्ट्रॉबेरी में भी बहुत सारी फसलें हैं, क्योंकि जब इसका जो उत्पादन शुरू किया गया तो उस वक्त जो है एक गोरिल्ला एक प्रजाति थी जो बहुत जल्दी आती थी, लेकिन खटास उसमें ज़्यादा होती थी।
हम्म। हम्म।
तो अब जो उसके बाद कुछ नई प्रजातियां आ, आ गई हैं कि जैसे हम कैमारोजा लगा सकते हैं, नबीला एक नई प्रजाति आ गई है उसको लगा सकते हैं, चांडलर एक बहुत अच्छी प्रजाति है उसको लगा सकते हैं।
जी।
गर्म क्षेत्रों के लिए खास करके स्वीट चार्ली एक बहुत अच्छी प्रजाति मानी जाती थी, अब उसकी जगह एक स्वीट सेंसेशन आ गई है।
हम्म।
तो ये कुछ ऐसी किस्में हैं जिनका व्यवसायीकरण भारत में हो चुका है। तो चांडलर, कैमारोजा और नबीला, ये जो प्रजातियां हैं, या विंटर डाउन भी लोग बहुत सारे किसान भाई लगा रहे हैं मैदानी क्षेत्रों में, तो ये प्रजातियां हैं जिनकी खेती सफलतापूर्वक गर्म क्षेत्रों में की जा सकती हैं, खास करके उत्तर भारत के मैदानी क्षेत्रों।
हम्म। हम्म हम्म। ठीक है सर, आपके पास लौटेंगे। फिलहाल रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए। ब्रेक के उस पार बात होगी मधुमक्खी पालन को लेकर। पूनम श्रीवास्तव जी हमारे साथ बनी रहेंगी, उस पर हम चर्चा करेंगे, जिस पर आप सवाल भेज सकते हैं और विशेषज्ञ आपको उसी अनुसार जवाब भी देंगे। रुकते हैं ब्रेक के लिए।
अरे वाह भैया, अकेले अकेले।
अरे तू भी ले, पर खाएगा कैसे?
मैं ऑर्गेनिक खेती की बात कर रहा रे बेटे, अकेले अकेले खेती कब तक करेगा?
मतलब?
गांव में 20-25 किसानों का समूह बना के पंजीकरण करवा ले, फिर सरकारी ट्रेनिंग भी मिलेगी और मुफ्त जैविक बीज खाद भी। फिर पीजीएस ऑर्गेनिक की सरकारी मोहर के साथ तेरी उपज आकर्षक पैक में पहुंचेगी बड़े बाजार तक।
अच्छा?
हाँ। अरे भाई, कहाँ चल दिया?
सबको साथ लाने, आमदनी बढ़ाने।
तो किसान भाई समझ गए ना, साथ मिलकर ऑर्गेनिक खेती कीजिए, अपनी परंपरा को आगे बढ़ाइए, ज्यादा मुनाफा कमाइए।
माटी से प्रेम की परंपरा है परंपरागत खेती।
अरे सुन तो।
मुझे क्या सुनाना चाहते हो? जो सुनाओ मेरी सौतन को।
किसको?
अरे वही तुम्हारा मोबाइल फोन जिससे सुबह शाम दिन रात चिपके रहते थे और कहते थे किसान कॉल सेंटर से बातें हो रही हैं। हुँ?
अच्छा ये बात है।
हाँ, क्यों, क्या हुआ? अब बात नहीं होती क्या?
अब तो झट से बात हो जाती है।
ऐसा क्या?
हाँ, अब तो ज्यादा लाइनें और खास तकनीक के कारण खेती के माहिरों से तुरंत बात हो जाती है। और अगर कभी लाइन व्यस्त हो तो अपनी समस्या फोन पर रिकॉर्ड करा दो, वहां से फोन आ जाता है और समस्या की हल का मैसेज भी आ जाता है। ये देखो आ गया।
अरे वाह, इसका मतलब इंतजार की घड़ी अब खत्म।
हाँ।
तभी मैं सोचूं कि आजकल मुझ पर इतना प्यार क्यों आ रहा है।
<laughs>
कृषि संबंधी समस्याओं का अपनी भाषा में तुरंत हल पाने के लिए पूरे भारत में किसी भी फोन से हेल्पलाइन नंबर पर संपर्क करें। किसानों का दोस्त, किसान कॉल सेंटर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम हेलो किसान में। आज हम आपको बता दें कि दो टॉपिक पर हम बात कर रहे हैं। पहला है स्ट्रॉबेरी की खेती और दूसरा टॉपिक है मधुमक्खी पालन को लेकर। और यहाँ आपको बता दें कि लगातार इस शो को लेकर, टॉपिक को लेकर जो कॉल्स हैं वो हमारे को आ रहे हैं। और अभी एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं जो कि सागर से जुड़े हैं, विपिन। वो मधुमक्खी पालन को लेकर अपना सवाल करना चाहते हैं। उनका ये प्रश्न है, ये प्रश्न है कि वो मधुमक्खी पालन तो कर, करना चाहते हैं और कॉल ठीक है, ठीक है, जो दर्शक हमारे साथ खुद जुड़ गए हैं, विपिन सागर मध्य प्रदेश से। जी सर, क्या कहेंगे आप?
जी नमस्कार मैम।
हम्म
अ, मेरा सवाल ये था मैम कि बहुत सारे किसान भाई जो है वो मधुमक्खी पालन करने से डरते हैं, कहते हैं काटने का डर होता है तो दूर कर सकते हैं।
हम्म ठीक है। तो आ, पूनम श्रीवास्तव जी हमारे साथ लगातार बनी हुई है। मैम, जैसा कि आपने अभी सुना ही है, जो दर्शक हैं विपिन, उनका प्रश्न है कि वो मधुमक्खी पालन तो करना चाहते हैं लेकिन उनको डर लगता है और उनके आसपास जो उनके उनसे जुड़े हुए लोग हैं उनको भी ये डर लगता है कि मधुमक्खी पालन में मधुमक्खी काट सकती है, तो ऐसे में उनको क्या सलाह देंगी आप?
हाँ, नहीं बिल्कुल डरने की बात नहीं, मधुमक्खी कभी भी अपने आप नहीं डंक मारती है। दो तरह की मधुमक्खी होती है जो पाई जा सकती है, एपिस मेलिफिका, दूसरी एपिस इंडिका, जो अक्सर काटती है, डंक मारती है, वो है जंगली मधुमक्खी। अब आप कुत्ते को घर में पा सकते हैं, तो नहीं पा सकते, जंगली है। मधुमक्खी को पालिए और डंक की कोई जरूरत नहीं है। वो जब तक उनको कोई परेशानी नहीं होती, आप उन्हें छेड़ेंगे नहीं, तब तक वो डंक नहीं मारेंगी, क्योंकि वो अच्छे से जानती है कि अगर वो डंक मारेंगी तो वो एक तरह से उनके लिए आत्महत्या करना होता है, क्योंकि एक मधुमक्खी अपने जीवन काल में सिर्फ एक और एक बार ही डंक का इस्तेमाल कर सकती है। तो अच्छे से जानती है कि अगर उसने डंक काटा या डंक मारा तो मर जाएगी। घबराने की जरूरत नहीं है। आप एक छोटा सा प्रशिक्षण ले लीजिए, देखिए एक मधुमक्खी आपको डंक नहीं मारेगी, और अगर डंक मारती भी है तो ये फायदेमंद सौदा है, क्योंकि उसके डंक में एंटीबायोटिक्स होते हैं। तो समझिए अगर एक मधुमक्खी ने आपको डंक मारा भी है, काटा भी है, तो आपको 3-4 महीने तक सर्दी खांसी जुकाम नहीं।
हम्म ठीक है। तो आशा करते हैं विपिन जी आपको आपके सवाल का जो जवाब है वो मिल गया होगा। लगातार दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं और एक और दर्शक हमारे साथ अभी जुड़े हैं बिहार से, भारती जी। भारती, क्या सवाल है आपका? तो बता दें कि भारती जी ने अपना सवाल व्हाट्सएप कर दिया है। उनका प्रश्न है, मैं मधुमक्खी पालन करना चाहता हूं, उसके लिए क्या करना होगा?
आप कहाँ से हैं?
ये बिहार से हैं।
ओके, बिहार में तो बिहार एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी है पूसा। आप अपने निकटवर्ती किसी भी कृषि विश्वविद्यालय से संपर्क कर सकते हैं या खादी ग्राम उद्योग कोई भी संस्थान आपके नजदीकी हो वहाँ संपर्क करिए, वहाँ से एक छोटा सा प्रशिक्षण प्राप्त कर लीजिए। ये समय समय पे हमारी भारत सरकार की जो स्कीम्स हैं, योजनाएं हैं, उसके अंतर्गत प्रशिक्षण दिलाते हैं। कई बार मुफ्त होता है और कई बार बहुत ही कम शुल्क में प्रशिक्षण दिया जाता है। उसमें आपको बताया जाएगा कि आपके इलाके में कौन सी मधुमक्खी उचित रहेगी, क्या उसमें लागत रहेगी और कहाँ से आप उसे प्राप्त कर सकते हैं। तो आप वहाँ संपर्क करें और प्रशिक्षण कर।
ठीक है, तो आशा करते हैं कि आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा। तो लगातार हम बात कर रहे हैं स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर, साथ ही साथ मधुमक्खी पालन को लेकर बात कर रहे हैं। तो स्ट्रॉबेरी को लेकर सर आपसे ये जानना चाहेंगे कि जैसे इससे पहले हमने बात करी थी कि इतनी किस्म होती है स्ट्रॉबेरी की, अगर हम मुख्यतः देखा जाए तो सबसे अच्छी किस्म स्ट्रॉबेरी की कौन सी मानी जाती है जिसमें सबसे ज़्यादा फायदा होता है, जो किसान है उससे लाभ ले सकते हैं?
देखिए, हर प्रजाति का एक अपना अपना करेक्टर होता है, अपने अपने गुण होते हैं उसके।
जी।
तो व्यावसायिक यील्ड के लिहाज से वैसे स्ट्रॉबेरी की हज़ारों प्रजातियां हैं, लेकिन उत्तर भारत में व्यवसाय के दृष्टिकोण से जो तीन चार फसलें हमने आपको बताई हैं, खास करके चांडलर फसल की जो खास बात यह है कि उसका जो ऊपर की जो स्किन होती है, जो खाल होती है फल की, छाल ऊपर की, वो थोड़ी मजबूत होती है, तो वो इतनी जल्दी रगड़ती नहीं है, क्योंकि स्ट्रॉबेरी बहुत ही जल्दी ख़राब होने वाला फल है।
हम्म। हम्म।
ज़रा सा भी फल आपस में रगड़ जाएगा, छिल जाएगा, तो वहाँ से उस पर फंगस आ जाती है।
हम्म।
तो केमारोजा, चांडलर, ये दोनों प्रजातियाँ, और तीसरी प्रजाति जो मैंने बताई नबीला, और विंटर डान भी बहुत अच्छी प्रजाति।
हम्म।
तो ये तीन चार प्रजातियाँ हैं जिनको हमारे किसान भाई उत्तर भारत में लगा सकते हैं, और महाराष्ट्र में भी इस प्रजाति को लगाया जा रहा है, और पहाड़ी क्षेत्रों में भी इस प्रजाति की जो पॉपुलैरिटी है वो बढ़ रही है।
हम्म।
तो ये जो मुख्य प्रजातियां हैं जो भारत में अभी व्यावसायिक दृष्टिकोण से उगाई जा रही हैं, वो तीन या चार प्रजातियां हैं जिनका उत्पादन लिया जाता है।
ठीक है, एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं हमीरपुर से, विष्णु राजपूत। जी सर, क्या सवाल है आपका? विष्णु क्या?
जी।
जी जी विष्णु जी, आपका सवाल।
जी, नमस्कार मैम।
जी नमस्कार, अपना सवाल पूछिए।
जी। जी, मेरा सवाल ये है कि मतलब मैं नया किसान हूँ और मुझे मतलब मधुमक्खी पालन के बारे में जानकारी चाहिए।
हम्म। ठीक है, तो आ, हम आप क्या जानना चाहते हैं?
सर मैं ये जानना था शुरुआत कैसे करें और कहाँ से करें? क्योंकि मेरे यहाँ पर कुछ इसका जो व्यवसाय है और खेती कोई जानता नहीं है, ना कभी मतलब सुना है, मेरा पिछड़ा हुआ क्षेत्र है, तो मैं जानना चाहता हूँ कि मतलब आप अच्छी जानकारी दे दें।
हम्म। हम्म तो पूनम श्रीवास्तव जी का रुख कर लेते हैं। पूनम जी, जैसा कि अभी दर्शक का सवाल है कि उनके आसपास कोई ऐसा व्यक्ति नहीं है जिससे वो पूछे, वो जानना चाहते हैं कि वो पहली बार मधु मधुमक्खी का पालन करना चाहते हैं तो उसके लिए उन्हें क्या चीज़ करनी चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए?
आप बिल्कुल मधुमक्खी पालन का प्रारंभ कर सकते हैं, भले ही आप नौकरी करते हो या किसानी करते हो, आपके पास ज़मीन है या नहीं है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। आप अपने घर के पिछवाड़े में या छत पे भी रख सकते हैं। बस आपको ये देखना होगा कि आपके आपके जहाँ घर है, जहाँ करना चाहते हैं, उसके 3 किलोमीटर दायरे के भीतर में फूलों वाले पेड़-पौधे होने चाहिए। वो पेड़-पौधे फूलों वाले कहीं भी हो सकते हैं, जंगल में हो सकते हैं, पड़ोसियों के हो सकते हैं, किनारे हो सकते हैं, कहीं भी हो सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि आपका खुद का बगीचा या खेती होनी चाहिए।
हम्म।
तो पर उनके लिए फूल ज़रूर होने चाहिए, एक पहली बात तो ये। और दूसरी बात जब आप शुरू करना चाहते हैं तो आपको एक छोटा-सा प्रशिक्षण अ, लेना पड़ेगा क्योंकि कई बार डंक का डर लगता है कि कहीं काट ना ले, हम उसे कैसे हैंडल करेंगे। तो अपने किसी भी कृषि विश्वविद्यालय से या खादी ग्राम उद्योग से संपर्क कर लीजिए।
हम्म।
भारत सरकार ने बहुत सारी स्कीम चलाई हुई है। अगर आप पढ़े-लिखे हैं अगर पढ़े-लिखे हैं तो आपको बहुत अच्छा लोन मिल सकता है। अगर आप पढ़े-लिखे नहीं भी तो 10 लाख का लोन तो बी-कीपिंग में मतलब मधुमक्खी पालन के लिए आपको स्टार्ट करने के लिए आसानी से मिल सकता है और 35% की सब्सिडी इसमें मिल रही है और अगर आप चाहते हैं तो 4000 का लगभग एक बक्सा पड़ता है। अगर आप इस तरह स्टार्ट करते हैं तो हम आपको सलाह देंगे मिनिमम 10 बक्सों से आप स्टार्ट करें और धीरे-धीरे उसको पर पहुँचाएँ। सालाना इनकम की बात करें तो 5 से 10 लाख अगर आप कुछ भी नहीं करते हैं मधुमक्खी के साथ तो भी आसानी से कमा सकते हैं। तो आप कहीं विश्वविद्यालय कृषि विश्वविद्यालय से या खादी करके थोड़ा-सा प्रशिक्षण ले लें, वो 3 दिन का भी होता है।
हम्म। हम्म।
3 दिन में आप सीख जाएँगे कि कैसे कर सकते हैं। उसके बाद आप आसानी से इसको कर सकते हैं।
ठीक है। हम्म। ठीक है, तो आशा करते हैं कि आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। लगातार दर्शक हमारे साथ जुड़ रहे हैं और जो प्रश्न है वो भी आ रहे हैं व्हाट्सएप पे, ईमेल पर भी हमारे पास सवाल लगातार आ रहे हैं। फिलहाल आपको बता दें कि कैलाश प्रसाद है जो कि हजारीबाग झारखंड से ताल्लुकात रखते हैं। उनका सवाल है कि क्या झारखंड में स्ट्रॉबेरी की खेती की जा सकती है सर?
देखिए, मैं पहले भी कह चुका हूँ कि जो ट्रॉपिकल रीजन्स हैं वहाँ पर उनकी पौधे तो लग जाते हैं, लेकिन जहाँ जलवायु गर्म रहती है वहाँ पौधे तो लग जाते हैं, लेकिन फल का उत्पादन जो उतना अच्छा नहीं रहता।
हम्म।
और इसके लिए कुछ किसानों ने वहाँ प्रयास किए हैं। और आप जो रायपुर का जो विश्वविद्यालय है एग्रीकल्चर का, वहाँ बागवानी संभाग में जाके आप संपर्क कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन ये आप अपने मन में बैठा लें कि जो ट्रॉपिकल क्लाइमेट है, जहाँ तापमान ज़्यादा घटता घटता बढ़ता नहीं है, वहाँ पौधे तो लग जाएंगे लेकिन उतना अच्छा उत्पादन नहीं आता।
हम्म।
अगर आपके क्षेत्र में ठंड होती है, 9-10 डिग्री तक टेम्परेचर अगर आपके यहाँ आता है विंटर में, तो आप वहाँ स्ट्रॉबेरी की खेती सफलतापूर्वक कर सकते हैं।
हम्म।
और ज़्यादा जानकारी के लिए आप नज़दीकी विश्वविद्यालय जो आपका रायपुर में है या कोई नज़दीकी केवीके है, वहाँ जाके आप संपर्क कर सकते हैं।
ठीक है। हम्म। ठीक है, तो आशा करते हैं कि आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। फिलहाल लगातार कॉलर्स हमारे साथ जुड़े हैं। एक और कॉलर दर्शक जो है हमारे साथ जुड़ गए हैं हरियाणा के हिसार से सोमवीर जी। सर, क्या सवाल है आपका?
सर क्या सवाल है आपका?
मैम मैं ये मधुमक्खी पालन के बारे में जानकारी लेना चाहता हूँ।
जी जी, क्या जानना चाहते हैं आप?
जी ये लगाना चाहता हूँ मैं कितना पैसे लग जाए क्या कुछ हो कैसे क्या करना पड़ेगा?
हम्म हम्म ठीक है ठीक है। तो आ, लगातार हमारे साथ पूनम श्रीवास्तव जी बनी हुई हैं। मैम आपसे जानना चाहते हैं दर्शक कि मधुमक्खी पालन अगर वो करें तो कितना पैसा लगेगा और हरियाणा में ये कैसे की जा सकती है?
देखिए, अगर 100 बक्से रखते हैं तो 2.5 लाख के आसपास का खर्चा आएगा।
हम्म।
मतलब अगर एक बक्सा रखना है तो 4000 मक्खियों के समेत में आएगा और बाकी जो उसके इक्विपमेंट होते हैं।
हम्म।
तो 100 कॉलोनी रखनी हो तो 2.5 लाख में कर सकते हैं आसानी से, और इसके लिए 35% को सब्सिडी भी मिल जाएगी अगर उनके पास प्रशिक्षण प्राप्त है और वो हरियाणा में है तो हम हमारी हरियाणा एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी के साथ हिसार में ही कॉन्टेक्ट कर सकते हैं। वहाँ पे मधुमक्खी पालन की काफी अच्छी की स्कीम चल रही है और इसमें नेशनल भी बहुत स्कीम चल रही है, तो संपर्क करें वहाँ नजदीकी में, आपको उसका जरूर फायदा।
हम्म। हम्म ठीक है। तो आशा करते हैं सर आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया होगा और जवाब आपको आगे पशु ये मधुमक्खी पालन में सहायता करेगा। स्ट्रॉबेरी को लेकर अब बात कर लेते हैं। सर आपसे जानना चाहेंगे कि स्ट्रॉबेरी जैसे कि मैदानी इलाकों में भी की जाती है और जो पहाड़ी इलाके हैं वहाँ पर वहाँ पर भी की जाती है, तो दोनों की जो सीज़न है वो किस तरीके के रहने चाहिए? मैदानी इलाकों में कौन से सीज़न में करनी चाहिए और पहाड़ी इलाकों में कौन से सीज़न में करनी चाहिए?
देखिए, स्ट्रॉबेरी के साथ एक बात जुड़ी हुई है कि स्ट्रॉबेरी का उत्पादन जो है जहाँ पे उसका कंजप्शन हो, जहाँ उसके कंज्यूमर हो, वहीं करना चाहिए।
हम्म। हम्म।
जैसे कि मैं आपको बताऊं कि क्योंकि इसकी जो भंडारण क्षमता है वो बहुत कम होती है, तो पहाड़ों पे जो स्ट्रॉबेरी आती है वो आती है अप्रैल के बाद, क्योंकि उनका जो फूल खिलने का सीज़न है वो अब मार्च से शुरू होता है, क्योंकि नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक वहाँ ठंड पड़ती है, तो उनका जो फूल खिलने का सीज़न है मार्च के बाद आता है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
और ये निर्भर करता है कि आप कितनी ऊंचाई पर उसकी खेती कर रहे हैं, क्योंकि अगर जैसे श्रीनगर जैसी जगह पर अगर आप खेती करेंगे तो फूल और लेट खिलते हैं, तो उनका सीज़न जो है अप्रैल मई से लेकर जून के बीच में होता है।
हम्म।
तो उसका जो उपभोग है वो लोकल लोग ही कर सकते हैं, क्योंकि अप्रैल मई जून में गर्मी इतनी बढ़ जाती है कि उसकी मार्केटिंग आपको लोकल ही करनी पड़ेगी, क्योंकि उस टाइम इतना ज़्यादा तापमान होता है कि एक दिन में ही स्ट्रॉबेरी ख़राब हो जाती है और वहाँ से यहाँ तक लाना ये एक और गंभीर समस्या है।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
तो ऐसे स्थान जहाँ पे टूरिस्ट बहुत ज़्यादा जाते हैं, क्योंकि गर्मियों में बहुत सारा टूरिस्ट नीचे से पहाड़ों पर घूमने जाता है, तो वो अपनी मार्केटिंग अप्रैल मई जून के महीने में करते हैं।
हम्म। ठीक है।
अगर मैदानी क्षेत्रों की हम बात करें तो हमारा जो लगाने का सीज़न है वो नवंबर अक्टूबर का महीना होता है। फूल दिसंबर में खिलने शुरू होते हैं और जनवरी से उत्पादन आरंभ हो जाता है, और वो निर्भर करता है कि आपका क्षेत्र कितना गर्म है।
हम्म।
अगर ज़्यादा गर्म है तो पंद्रह फरवरी के आसपास तक ख़त्म हो जाती है स्ट्रॉबेरी, नहीं तो अगर ज़मीन में वहाँ थोड़ी सी ठंडक रहती है तो आप मार्च के महीने में भी उसकी खेती कर सकते हैं। और मार्च के बाद उत्तर भारत के जो मैदानी क्षेत्र हैं या गर्म इलाके हैं वहाँ पे इसकी खेती ख़त्म हो जाती है और पुनः जो है दोबारा से अक्टूबर में प्लांटिंग करनी पड़ती है।
ठीक है, एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं मध्य प्रदेश के उज्जैन से, कृष्णपाल सिंह। सर, क्या सवाल है आपका? कृष्णपाल जी, आ, क्या सवाल है आपका? सर, आप तक हमारी आवाज आ पा रही है कृष्णपाल जी? तो लगता है संपर्क टूट गया है। एक बार फिर से आ, हम चाहेंगे ये कहना कि दर्शक जब भी हमें कॉल करें तो अपने टेलीविज़न की वॉल्यूम बिल्कुल लो कर दें और उसके साथ साथ नेटवर्क क्षेत्र में आकर ही कॉल करें। चलिए, स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर हम आज बात कर रहे हैं, साथ ही साथ मधुमक्खी पालन को लेकर बात कर रहे हैं और भी जानकारी के साथ आपके प्रश्न हम इस कार्यक्रम में लेंगे, लेकिन उससे पहले लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक।
जब बात अच्छी सेहत की हो, किसी तरीके की लापरवाही नहीं करो, किसी तरीके का समझौता ना करो।
ना बरतें लापरवाही, लक्षणों को पहचानें और लें डॉक्टर की सलाह।
चाहे बीमारी दिल की हो, दांतों की हो या दिमाग की हो, खुद से इलाज ना करें, खुद से कोई भी दवाई ना खाएँ, डॉक्टर के पास जाएँ, अपनी जाँच कराएँ और अपना पूरा इलाज करवाएँ और अपना ख्याल रखें।
कार्यक्रम जो देगा सलाह भी, मार्गदर्शन भी। मोबाइल उठाएँ, नंबर मिलाएँ एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छह शून्य या एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छह एक। आपके अपने फोन इन कार्यक्रम स्वस्थ किसान में हर शनिवार शाम छह से सात बजे सिर्फ DD Kisan पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से आपका स्वागत है हमारे खास कार्यक्रम हैलो किसान में। आज हम बात कर रहे हैं मधुमक्खी पालन को लेकर और साथ ही साथ स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर। सर हमारे साथ मौजूद हैं विशेषज्ञ और यहाँ पर हम सर आपसे जानना चाहेंगे कि स्ट्रॉबेरी के उत्पादन में कितना खर्च आ जाता है और क्या-क्या चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए, ये जानकारी आपसे जानना चाहेंगे सर।
हाँ, ये बहुत आवश्यक बात है। देखिए, स्ट्रॉबेरी जो है, जैसा मैंने पहले बताया कि जल्दी ख़राब होने वाला फल है।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि इसके उत्पादन में खर्चा काफ़ी आता है।
हम्म।
अगर आप मैदानी क्षेत्रों की बात करेंगे तो एक हेक्टेयर में लगभग साठ हज़ार पौधे लगते हैं और जो पौधे की मिनिमम जो कीमत है, जो अगर आप सरकारी संस्थान से भी खरीदेंगे तो तीन से चार रुपए है।
हम्म। जी। हम्म।
तो मतलब एक लाख अस्सी हज़ार रुपये अगर आप एक हेक्टेयर की खेती करना चाहते हैं तो आपको हर साल पौधे के लिए खर्च करना पड़ेगा।
हम्म।
फिर बाकी दूसरे खर्चे भी हैं तो ढाई से तीन लाख खर्चा प्रति हेक्टेयर आ जाता है। और निर्भर करता है कि आप किस तरह का उत्पादन कर रहे हैं, कि आप प्लास्टिक की मल्च बिछा रहे हैं या ऑर्गेनिक मल्च बिछा रहे हैं, उसमें ड्रिप इरीगेशन से पानी दे रहे हैं या किसी दूसरे मेथड से दे रहे हैं, तो ड्रिप इरीगेशन में थोड़ा खर्चा बढ़ जाता है, लेकिन वो वन टाइम इन्वेस्टमेंट होती है कि एक बार आपको अपना वाटर सोर्स और सब कुछ पाइपिंग करानी पड़ती है।
हम्म।
तो इसकी खेती बड़ी कीमती है। तो मैं अपने किसान भाइयों को एक सलाह ये देना चाहूँगा कि जब आप पहली बार स्ट्रॉबेरी की खेती करें तो छोटे स्तर पर करें, या कोई व्यावसायिक ट्रेनिंग उसकी किसी संस्थान से लेके करें, या किसी विशेषज्ञ की देखरेख में करें।
हम्म।
क्योंकि अक्सर ये बात देखी गई है कि बहुत सारे किसान जिन वो एक बार पैसा खर्च कर देते हैं, क्योंकि इसमें कई समस्याएं हैं, क्यों बहुत जल्दी ख़राब होता है, आपको तुड़ाई के लिए लेबर पर्याप्त होनी चाहिए।
हम्म।
मान लो आपने बड़े से क्षेत्र में जो है स्ट्रॉबेरी की खेती शुरू कर दी, पता चला जो फल पक रहा है उस उस वक्त आपके पास तुड़ाई के साधन नहीं है, क्योंकि इसकी तुड़ाई भी मैनुअली करनी पड़ती है लेबर से, और, और रात को दो तीन बजे से तुड़ाई शुरू होती है, क्योंकि छः बजे तक आपको मंडी पहुंचना होता है, तो पर्याप्त लेबर आपके पास होनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
इसका पैकेजिंग का मटेरियल जो है वो अलग से आता है, पनेट आता है, उसकी भी एक अपनी कीमत होती है।
जी।
तो मैं कह रहा हूँ कि पौधा कॉस्टली है, इसमें प्लास्टिक की मल्च बिछाओगे उसका भी खर्चा काफ़ी आता है। तो जब भी आप इसकी स्ट्रॉबेरी की खेती करना चाहें तो या तो इससे पहले कोई आप ट्रेनिंग लें, या आप जब पहली बार शुरू करें तो छोटे स्तर से करें, ताकि ऐसा ना हो कि आपने पहली बार शुरू किया और पहले बार आपको बहुत ज़्यादा नुकसान होगा तो आप डर गए।
जी।
तो मैं अपने किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि जब तक आपके पर्याप्त पास पर्याप्त ज्ञान न हो इससे संबंधित, तब तक आप बड़े स्तर पर इसकी खेती न करें, और अनुभव अगर लेना है तो छोटे स्तर पर इसको लगाएं।
हम्म।
तो इन सब बातों का ध्यान रखें। और पौधे देखिए, प्राइवेट संस्थान भी बहुत सारे प्रोवाइड कराते हैं, कई प्राइवेट कंपनीज हैं वो प्रोवाइड कराती हैं, बहुत सारे किसान हैं महाराष्ट्र में वो इंपोर्ट करते हैं, उनका भी अपना कमीशन होता है।
जी। हम्म। हम्म।
और कुछ सरकारी संस्थान हैं जैसे जम्मू एंड कश्मीर में भी है, उनकी जो लोकल गवर्नमेंट है वो प्रोवाइड कराती है, हिमाचल में दो विश्वविद्यालय हैं वो भी प्रोवाइड कराते हैं।
जी। हम्म।
तो बहुत सारी जगह हैं, आप प्राइवेट भी ले सकते हैं, सरकारी भी ले सकते हैं। तो गवर्नमेंट संस्थान की जो मैं बात कर रहा हूँ वो कम से कम एक पौधे की कीमत तीन रुपये है।
हम्म।
बाकी प्राइवेट संस्थान आपको हो सकता है पाँच रुपये, नौ रुपये या ग्यारह रुपये पर पौधा भी देंगे। तो इसकी जो लागत है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है।
हम्म। हम्म।
इसलिए मैं अपने किसान भाइयों को कहना चाहूँगा कि पहले आप ज्ञान अर्जित करें, उसके बाद आप इसका उत्पादन शुरू करें।
हम्म। ठीक है, एक दर्शक एक बार फिर से हमारे साथ जुड़ गए हैं, कृष्णपाल जी। सर, क्या सवाल है आपका?
हेलो।
जी सर, सवाल क्या है आपका?
मैं जानना ये चाहता हूँ कि जब जिस जिस समय पुष्प नहीं होते, फूल नहीं होते, तो मधुमक्खियों के जी, जीवन यापन के लिए शहद लेने के लिए हमें कौन सी व्यवस्था करनी है? और जहाँ पे फूल तो होते हैं, किसान अंधाधुंध में जहरीली दवाओं का इस्तेमाल करते हैं, वो हमारे मधुमक्खियों के लिए कितना नुकसानदेह हो सकता है?
हम्म हम्म। पूनम श्रीवास्तव जी लगातार।
आपने सवाल सुन लिया है।
हम्म।
आपके लिए मैं एक सलाह दूंगी कि जब नहीं होते हैं तो हमें उन्हें कृत्रिम भोजन यानी चीनी और पानी का घोल पिलाना पड़ता है। दूसरा तरीका ये है कि जहाँ फूल है वहां पर आप मधुमक्खी के बक्से ले जाएं। जैसे अगर सरसों जहाँ पर है पहले आप वहां रखिए, सरसों के बाद में जहाँ लीची है, बंगाल और हमारे उत्तराखंड में आते हैं, लीची के बाग में ले गए। फिर अगर कहीं सूरजमुखी होती है मई जून में तो वहां ले गए, बरसीम जहाँ पर होती है, तो इस तरह आप माइग्रेशन कर सकते हैं अगर आपको सही मायने में व्यावसायिक तौर पर मधुमक्खी पालन करना है तो। दूसरी जो बड़ी समस्या है कि कीटनाशी दवाओं का छिड़काव होने से खासतौर पे मधुमक्खियों को नुकसान होता है। उसके लिए बस एक छोटा सा काम ये करना है कि आपने जहाँ मधुमक्खियां रखी हैं वहां के किसान भाइयों से वो साथ ही जो आपका मुखिया है, पंचायत का पंच है, उससे संपर्क करिए कि जब भी कोई छिड़काव होने वाला है एक किलोमीटर के दायरे में, तो अपना फोन नंबर उन्हें दीजिए कि भाई मुझे आप बता दें रात को या शाम को कि भाई हम कल मधुमक्खी, वो कल हम दवा का छिड़काव करना चाहते हैं।
हम्म। हम्म।
आपको बस ये करना है कि उस दिन शाम को एक दिन पहले जब छिड़काव होने वाला है, अपनी मधुमक्खियों के गेट को जब सारी मधुमक्खियां रात में अंदर आ जाए तो रातों को नौ या दस बजे के बाद मधुमक्खी का गेट बंद, ताकि जिस समय वहां छिड़काव हो रहा होता है उस समय मधुमक्खियां ना जाए और दूसरे दिन आप शाम को उसको फिर से खोल सकते हैं। एक छोटा सा काम अगर कर सकते हैं तो मधुमक्खियां सुरक्षित रहेंगी और हम भी यही तरीका अपनाते हैं।
ठीक है, तो यानी कि इस तरह से मधुमक्खियां सुरक्षित भी रहेंगी और आपका जो मधुमक्खी पालन से जो फ़ायदा मिलेगा वो भी हो पाएगा। फिलहाल एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए, लेकिन उससे पहले अभी स्ट्रॉबेरी की खेती को लेकर बात कर लेते हैं। सर हमारे साथ मौजूद हैं। सर, आपसे जानना चाहेंगे कि स्ट्रॉबेरी की खेती के लिए अगर बारिश हो जाती है तो उसका कोई फ़र्क पड़ता है, कोई नुकसान तो नहीं होता है?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए देखिए स्ट्रॉबेरी की खेती आप में मल्च बहुत आवश्यक है। पलवार जो नीचे बिछाते हैं वो बहुत आवश्यक है। वो पलवार आपकी ऑर्गेनिक भी हो सकती है और इनऑर्गेनिक भी हो सकती है। ऑर्गेनिक का मतलब सूखी घास, धान का पुआल, इस तरह की चीज़ें भी बिछा सकते हैं और पॉलीथीन की शीट भी बिछाते हैं।
हम्म।
तो ज़्यादातर किसान भाई हमारे ब्लैक कलर की जो मोटी पॉलीथीन आती है उसको बिछाते हैं।
हम्म।
तो जिस वक्त, क्योंकि जनवरी से फल पकने आरंभ होते हैं, इसमें दो बातें बहुत आवश्यक हैं, बरसाती नहीं, ठंड से भी इसका बहुत नुकसान होता है।
हम्म। हम्म।
तो जब दिसंबर के महीने में फूल खिलने शुरू हों तो नीचे जो आपने काली पॉलीथीन बिछाई है उसके ऊपर से आप बांस की डंडी लगा के और एक रो कवर बना दें, उस पर सफ़ेद रंग की पॉलीथीन जो जिसमें आर पार दिखाई देता हो उसको रात के टाइम ज़रूर ढक दें।
जी। हम्म।
तो उससे क्या होगा कि जो ठंड से जो फूल खिल मरने हैं वो आपके बच जाएंगे, क्योंकि पहले फूल खिलते हैं उनका साइज भी बड़ा होता है, तो आपको आर्थिक नुकसान कम होगा। दूसरा, वही पॉलीथीन की शीट जब फल पकने को आते हैं, अगर आपने खोल दी और रात को बारिश हो गई तो सारा फल आपका उस पॉलीथीन शीट के ऊपर रखा हुआ है मल्च के, और जहाँ जहाँ पानी भर जाएगा वहाँ पूरी स्ट्रॉबेरी आपकी सड़ जाएगी। तो जहाँ आपको लगता है ठंड के दिनों में उसको सिर्फ रात को ढकना है, दिन को खोल देना है, ताकि क्योंकि हमारी जो दूसरी एक्सपर्ट हैं मैं उनको भी, उनकी बात को भी अपने साथ जोड़ना चाहूँगा, क्योंकि मधुमक्खी पालन स्ट्रॉबेरी में बहुत महत्वपूर्ण रोल प्ले करता है। कहते हैं दो से तीन अगर मधुमक्खी के छत्ते रख दिए जाएँ तो उत्पादन में सार्थक वृद्धि होती है, क्योंकि फल का जो साइज है वो निर्भर करता है कि कितनी बार हनी बी या मधुमक्खी उस पर विजिट करके गई है।
हम्म। जी। हम्म।
तो अगर आप दिन में भी बंद रखेंगे तो उसमें परागण की समस्या रहेगी, तो दिन के समय खोल दें, रात के समय उसको बंद कर दें, तो इस तरह से आप ठंड से बच सकते हैं। और बरसात, जहां आपको लग रहा है कि आज रात को या दिन को बरसात हो सकती है, मेरी फसल तैयार है या नहीं भी है, तो आप तुरंत उसको ऊपर से जो आपने टनल बना रखी है छोटी सी, डंडे, आप डंडे लगा दें या लोहे के सरिया लगा दें, और एक सफ़ेद कलर की सब प्लास्टिक जो है शीट आती है जिस पे आर पार दिखता हो, उसको बरसात के समय ज़रूर ढक दें, अन्यथा आपकी जितनी फसल है वो सारी की सारी एक दिन में ही सड़ जाएगी।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो ठंड से भी आपको बचाएगी वो जो टनल, और जो बरसात होती है उससे भी बचाएगी।
जी। ठीक है। और लगातार हमारे साथ दर्शक जुड़ रहे हैं, कॉलर जुड़ रहे हैं जो कॉल कर रहे हैं। एक और दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं उज्जैन से। यहाँ पर आपको बता दें कि अमर सिंह हमारे साथ, इंदर सिंह हमारे साथ जुड़ गए हैं। और सर क्या सवाल है आपका?
नमस्ते मैम, मैं इंदर सिंह यादव ग्राम मसाना जिला उज्जैन।
हम्म। जी।
और मैं आरजे भी हूँ, आपके खेती बाड़ी कार्यक्रम का एंकरिंग भी करता हूँ, हमारे उज्जैन में है।
हम्म। जी।
जी, तो मेरा प्रश्न ये रहेगा कि मधुमक्खी से आप जानते हैं कि परागण होता है, तो परागण से जो वृद्धि होती है।
सवाल क्या है सर आपका? हम्म, सवाल क्या है?
और मेरा एक सुझाव है कि जो कार्यक्रम आपका लाइव चल रहा है, इसे आप DD Kisan लिखें और जिस नंबर पर बात हो रही है वो नंबर भी नंबर बिजी है, तो ताकि किसान।
तो इंदर सिंह जी से संपर्क फिलहाल टूट गया है। तो हम लगातार दर्शकों से ये अपील करते हैं कि जब भी आप हमें कॉल करें तो नेटवर्क क्षेत्र वाले एरिया में जाकर आप हमें कॉल करें, और जब भी कॉल करें तो टेलीविज़न का वॉल्यूम भी बिल्कुल डाउन कर दें ताकि जो आपकी आवाज़ है, आपका जो प्रश्न है वो हम तक अच्छे से आ पाए और हम आपको उन सवालों का जवाब दे सकें। एक दर्शक ने हमें अपना प्रश्न भेजा है, अंकुर सहाय ने आजमगढ़ उत्तर प्रदेश से। उनका सवाल है मधुमक्खी पालन को लेकर कि मधुमक्खी पालन से संबंधित कोई सरकारी योजना है तो उस, उस योजना का लाभ वो कैसे उठा सकते हैं। पूनम श्रीवास्तव जी हमारे साथ लगातार बनी हुई है। मैम क्या कहेंगे आप इस सवाल को लेकर?
बिल्कुल, आप मधुमक्खी पालन की जो हमारी स्कीम योजना उसका फायदा उठा सकते हैं। आप खादी ग्राम उद्योग या प्रधानमंत्री रोजगार योजना का जो पोर्टल है उस पर जाएं, वहां पर मधुमक्खी के लिए आवेदन पत्र आपको डाउनलोड करना होगा, उसको निकाल के भरें।
हम्म। हम्म।
उसके लिए आवश्यक होगा आपको कि आपने एक छोटा सा कहीं से प्रशिक्षण प्राप्त कर रखा हो और दूसरा आपका आधार कार्ड, और एक आपका जाति प्रमाण पत्र, तो उसके हिसाब से आपको स्कीम का फायदा मिलेगा।
हम्म। हम्म।
35% तक सब्सिडी आपको प्राप्त हो सकती है अगर आप रिजर्व कैटेगरी में आते हैं।
हम्म।
और एक बस एक छोटा सा ही काम आपको करना है, तो आपको उस योजना का जो भी योजना इस समय चल रही हो, जैसे इस समय ऑलरेडी भारत सरकार ने 2 सालों के लिए मीठी क्रांति के रूप में ना हमारा नेशनल बी कीपिंग हनी मिशन चला रखा है, तो उससे आपको जरूर फायदा होगा।
हम्म। हम्म, ठीक है, तो आशा करते हैं कि आपके सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा। और स्ट्रॉबेरी की खेती को भी लेकर कुछ बात कर लेते हैं। सर हमारे साथ लगातार मौजूद है। सर आपसे जानना चाहेंगे कि आ, क्योंकि जो स्ट्रॉबेरी का पौधा होता है उस पे जो उसके स्ट्रॉबेरी की जो कैटेगरी है वो कई तरीके की कैटेगरी होती है, तीन तरीके की आ, एक पौधे में आती है, तो क्या जब उसे बेचा जाता है, जब उसे भेजा जाता है तो उसे कैटेगरी वाइज भेजा जाता है या फिर एक साथ उस पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता है?
देखिए, कोई भी उत्पाद हो, खास करके मैं उद्यान की फसलों की बात करूंगा कि हमारे किसान भाई कभी भी बड़े और छोटे फल को आपस में मिक्स ना करें।
हम्म। हम्म।
उससे क्या होता है कि मान लो मैं टमाटर की बात करता हूँ कि आपने छोटा बड़ा टमाटर मिला के उसका वॉल्यूम ज़्यादा बना दिया, लेकिन उसका रेट हमेशा आपको कम मिलेगा।
हम्म।
वहीं अगर आप उसका अलग अलग साइज़ बना के बेचेंगे तो उसका रेट आपको अलग मिलेगा। स्ट्रॉबेरी के पौधे में तीन तरह के फूल खिलते हैं। सबसे पहले प्राइमरी फूल खिलते हैं जो दिसंबर के महीने में खिलते हैं। वो फूल बड़े होते हैं और उनसे जो फल बनता है वो भी बड़े साइज़ का होता है, जिसको हम प्राइमरी फ्लावर्स या प्राइमरी फ्रूट कहते हैं, प्राथमिक जिसको बोलते हैं।
हम्म।
उसके बाद उससे छोटे फूल खिलते हैं, उनके फल साइज, उनका जो फल साइज है वो प्राइमरी फ्लावर से छोटा होता है, उनके फल भी छोटे होते हैं।
जी। हम्म।
और फिर टर्सरी होते हैं तो जो बिल्कुल छोटे होते हैं, जो मार्केट में बिकते नहीं हैं।
जी।
लेकिन उन जो छोटे फल हैं जो बाजार में बिक नहीं रहे हैं, उनका आप पल्प प्रिजर्व करके उससे बाद में कोई बड़ा उत्पाद बना सकते हैं। एक दिन में मान लो आपको 100 किलो स्ट्रॉबेरी निकलती है, अगर 5 किलो आपके पास छोटा फल मिला तो आप उसको पल्प प्रिजर्व कर सकते हैं और जब आपकी फसल ख़त्म हो जाए उसके बाद आप उसको प्रोसेस कर सकते हैं।
हम्म।
लेकिन किसी विशेषज्ञ से राय ले लें कि पल्प प्रिजर्व करने के लिए, उसका परिरक्षण करने के लिए कौन कौन सी चीज़ों की आवश्यकता होती है।
हम्म।
तो आपको जो फल निकलता है उस फल को आप उस जार में इकट्ठा करते रहें, जब उसका वॉल्यूम ठीक हो जाए उसके बाद आप उसके जैम, जेली, चटनी जो कुछ भी आप बनाना चाहें बना सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
सेकंड बात ये होती है कि जब हम पैकेजिंग करते हैं पुनेट के अंदर तो <clears throat> सारे एक ही साइज़ के फल अगर आप पैक करेंगे तो उनमें बीच में जगह रह जाती है, और खाली जगह रह जाने से क्या समस्या होती है कि जब वो यातायात में फल जाते हैं तो वो हिलते हैं, हिलने से क्या होता है वो आपस में रगड़ते हैं और रगड़ने से वो छिल जाता है और वहीं से फंगस आ जाती है।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
तो उन छोटे फलों का या जो मध्यम वर्गीय फल हैं उन फलों को आप पैकिंग में बीच बीच में ऐसे फिट करें कि ताकि आपका जो पुनेट है वो कंपैक्ट रहे, उसके अंदर जो है पुनेट भले ही हले लेकिन उसके अंदर जो फल पैक कर दिया वो नहीं हिलना चाहिए, ताकि आपका जो नुकसान होगा फल के रगड़ने से वो नहीं होगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इन सब बातों का ध्यान रखेंगे तो आप जो छोटे-छोटे फल हैं उन, उनका भी उपयोग करके ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं।
ठीक है।
ये बहुत ही बढ़िया बात बताई है सर आपने। और एक मेरे मन में भी एक प्रश्न जो है वो आ रहा है, क्योंकि मैं भी अपने घर में जो किचन गार्डन है उसमें कई तरह के पौधे रखती हूँ, तो मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि क्या गमले में स्ट्रॉबेरी उगाई जा सकती है?
हाँ बिल्कुल। देखिए, दिल्ली में सब लोग ज़मीन तो शायद ही किसी के पास हो, बहुत कम लोग ऐसे होंगे जो, जो जिनका किचन गार्डन ज़मीन में है, अन्यथा लोग रूफ गार्डन करते हैं या अपनी बालकनी में इसको लगाते हैं। तो ये एक ऐसा फल है, जनरली होता है कि फलों को लगाने की जब बात आती है तो कई किसान भाई जिनके खेत का साइज छोटा होता है वो कहते हैं नहीं भाई हम स्ट्रॉबेरी नहीं लगाएंगे। तो एक तो मैं उनको ये कहना चाहूँगा कि आप पेरिनियल फल जो लगाते हैं, आम लगाएंगे, अमरूद लगाएंगे, लीची लगाएंगे या अमरूद लगाएंगे, तो वो फल जो है परमानेंट होते हैं।
जी।
लेकिन स्ट्रॉबेरी एक ऐसा फल है कि अक्टूबर में लगता है और फरवरी मार्च में ख़त्म हो जाता है, और इसका पौधा बहुत छोटा होता है, इसकी जड़ें मुश्किल से ऊपर की छः इंच की जो ज़मीन होती है उसी में रहती हैं।
हम्म।
तो अगर गमले में अगर आप अच्छा मीडियम भर के, दो तरीके हैं, एक तो आप मिट्टी भी भर के लगा सकते हैं या आप सॉइललेस मीडिया भी आता है जिसमें वर्मीकुलाइट, परलाइट, ये मीडिया कोकोपीट होते हैं, जिनको आप three is to one is to one के रेशियो में मिला के आप उसमें स्ट्रॉबेरी लगा सकते हैं।
जी। हम्म।
लेकिन जो भी स्ट्रॉबेरी आप मीडिया में गमले में लगाएंगे उसमें आपको अलग से जो न्यूट्रिएंट देने पड़ते हैं, जैसे आजकल उन्नीस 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 का आता है एन पी के, तो पाँच ग्राम पर लीटर घोल के पंद्रह दिन में एक बार आपको उसको देना होगा।
जी, जी। हम्म।
या कुछ रेडीमेड बैग भी आ रहे हैं आजकल पर मीटर के हिसाब से कि उन बैग में आप जैसे इरीगेशन देंगे तो फूल जाते हैं और उसमें आप स्ट्रॉबेरी लगा देंगे।
हम्म।
लेकिन उसमें आपको जो फूड न्यूट्रिएंट्स, जो न्यूट्रिएंट्स हैं एन पी के, वो आपको बाहर से देने पड़ते हैं।
जी।
तो आप अपनी बालकनी में जहाँ धूप आती हो, इस बात का हमेशा ध्यान रखें, चाहे आप ज़मीन में लगाएं चाहे आप गमले में लगाएं, स्ट्रॉबेरी वहीं हो सकती है जहाँ पर्याप्त धूप आती हो।
हम्म, हम्म। हम्म।
उसका कलर तभी विकसित होगा जब वहाँ पर पर्याप्त धूप आएगी।
तो, तो बहुत ही बढ़िया जानकारी जो है आपने दर्शकों तक पहुंचाई है कि अगर आप स्ट्रॉबेरी अपने गमले में उगाना चाहते हैं तो वो भी पॉसिबल है, लेकिन एक्सपर्ट्स की जो सलाह है, जिस तरह से अभी सर ने बताया है, उन पॉइंट्स को फॉलो आपको करना पड़ेगा। और भी जानकारी आपके साथ साझा करेंगे, स्ट्रॉबेरी की खेती पर बात होगी, मधुमक्खी पालन पर बात होगी, लेकिन उससे पहले लेंगे एक छोटा सा ब्रेक।
कृषि और पशुपालन है एक दूसरे के पूरक। घर आंगन से लेकर व्यावसायिक फार्म तक, मुर्गी पालन से लेकर रेगिस्तान के जहाज तक, बीमारियों से अब पशुपालक ना हो परेशान।
विशेषज्ञ करेंगे आपकी समस्या का समाधान। जुड़िए हमसे, पूछिए अपने सवाल। ईमेल के जरिए भी आप हमारे साथ जुड़ सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है DD Kisan A P C at the rate Gmail dot com. हमारे टोल फ्री नंबर हैं एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य और एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः एक। देखिए अपना पशु चिकित्सक हर रविवार शाम साढ़े छह बजे दूरदर्शन किसान चैनल पर।
ब्रेक के बाद एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम हैलो किसान में। और आज हम दो टॉपिक पर बात कर रहे हैं। पहला है स्ट्रॉबेरी की खेती और दूसरा है मधुमक्खी पालन को लेकर हम आज बात कर रहे हैं। हमारे साथ लगातार दर्शक भी जुड़ रहे हैं, कॉल्स भी आ रहे हैं, हमें लगातार ईमेल्स भी आ रही हैं, व्हाट्सएप पर भी प्रश्न आ रहे हैं। फिलहाल एक दर्शक हमारे साथ जुड़ गए हैं। आपको बता दें कि बिहार से दर्शक जुड़े हैं और शहनवाज अंसारी बिहार से जुड़े हैं। सर, क्या सवाल है आपका? सर, अपने टेलीविजन की वॉल्यूम धीमी कर लीजिए। शाहनवाज जी, अपने टेलीविजन की वॉल्यूम कम कर लीजिए। सर सर प्रश्न पूछिए, क्या प्रश्न है आपका?
और सरकारी योजना है कि नहीं?
हम्म, ठीक है पूनम श्रीवास्तव जी, आ, सवाल ये है दर्शक का कि मधुमक्खी पालन को लेकर कोई योजना है या फिर नहीं?
हाँ बिल्कुल है। आप अपने नजदीकी कृषि विश्वविद्यालय या खादी ग्राम उद्योग से संपर्क करिए। इस समय मीठी क्रांति के रूप में भारत सरकार की कई स्कीम चल रही है, उनसे आपको फायदा हो सकता है। आप संपर्क करिए।
हम्म ठीक है, ठीक है पूनम श्रीवास्तव जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, जो दर्शक हैं उनके सवालों का जवाब देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो हम आशा करते हैं कि दर्शकों को भी मधुमक्खी पालन को लेकर जो भी जिज्ञासा रही, जो भी उनके सवाल रहे, उनका जो आंसर पूनम श्रीवास्तव जी ने दिया उससे काफ़ी मदद मिली होगी। तो लगातार हम बात कर रहे हैं और फिलहाल स्ट्रॉबेरी को लेकर बात कर लेते हैं। सर, ये भी आपसे जानना चाहते हैं कि जब हम स्ट्रॉबेरी लेते हैं तो उनका जो टेस्ट होता है वो भी अलग-अलग तरीके का होता है, तो किन बेसिस पर ये टेस्ट वराई करता है?
देखिए, <clears throat> हर प्रजाति के अपने लक्षण होते हैं, किसी में खटास होती है, किसी में मिठास होती है, लेकिन एक सही तापमान पे जब फल पकता है तो उसकी गुणवत्ता भी बहुत अच्छी होती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हम जो अगर ओवरऑल गुणवत्ता की बात करें तो उसका जो उसको हम नापते हैं टोटल सॉल्युबल सॉलिड, कि उसमें कुल घुलनशील ठोस पदार्थ कितने हैं।
हम्म।
तो ये निर्भर करता है वैरायटी पे भी, उसके पकने के समय पे भी, पकने के समय किस तरह की जलवायु रही है, क्योंकि पहाड़ों की जो स्ट्रॉबेरी होती है वो लो टेम्परेचर, नाइट टेम्परेचर वहाँ बहुत लो होता है, तो उस पर जो स्ट्रॉबेरी पकती है उसमें मिठास ज़्यादा रहती है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ रात का तापमान उतना ज़्यादा नहीं जाता है, तो ये जो उसमें शक्कर जो विकसित होती है वो लोकल जलवायु पर निर्भर करती है कि आप कहाँ उसको उगा रहे हैं, किस कंडीशन में उसको उगा रहे हैं।
जी।
जैसे कि अगर आप उसको पर्याप्त धूप नहीं मिल रही तो उसका कलर भी उतना अच्छा नहीं आएगा और उनमें मिठास भी उतनी अच्छी नहीं आएगी।
हम्म।
और अगर वो बहुत ज़्यादा तापमान पर पक रही है तब भी उसमें अच्छी मिठास नहीं आएगी। तो आ, कम तापमान पर जो फल पकता है और दिन का टेम्परेचर थोड़ा सा ज़्यादा रहे तो उसमें क्या होता है कि उसमें पानी की मात्रा कम रहेगी तो उसमें मिठास ज़्यादा मिलेगी।
हम्म।
और हर प्रजाति की अपनी फ्लेवर है, अपनी मिठास है, तो ये निर्भर करता है। तो जो प्रजातियां हमने आपको बताई हैं वो वही प्रजातियां बताई हैं जिनकी गुणवत्ता हमारे मैदानी क्षेत्रों के लिए बहुत अच्छी है। मैं एक बार फिर के बता देता हूँ कि नबीला, कैमारोजा, चांडलर, विंटरडान, तो ये चार पांच प्रजातियां हैं जिनकी गुणवत्ता, स्वीट सेंसेशन या स्वीट चार्ली भी आप लगा सकते हैं, इनकी गुणवत्ता बहुत अच्छी होती है और ये हमारे मैदानी क्षेत्रों के लिए बहुत उपयोगी।
हम्म। जी। जी। ठीक है, तो लगातार दर्शक जुड़ रहे हैं। एक और कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं मध्य प्रदेश के खंडवा से मुकेश जी। मुकेश, क्या सवाल है आपका? मुकेश जी, क्या आप तक हमारी आवाज आ पा रही है?
जी।
जी सर, क्या सवाल है आपका?
मैडम, ये जो खेती के बारे में बता रहे हैं,
हम्म।
तो इसकी उम्र क्या है, कब करना चाहिए, इसकी बीजें कहाँ मिलेगी, खंडवा जैसे बोल रहे हैं आप?
हम्म। सर।
अच्छा, स्ट्रॉबेरी की खेती कब करना चाहते हैं?
जी।
हाँ, जब मैंने बताया आपको कि जो मैदानी क्षेत्र हमारे हैं वहाँ अक्टूबर के, के महीने में अगर आप रोपण कर देते हैं तो आपको संतोषजनक उपज आपको मिलेगी। अगर सितंबर में आप कर पाते हैं तो उससे और ज़्यादा उत्पादन आपको मिलेगा। तो ये निर्भर करेगा, लेकिन आप पंद्रह अक्टूबर के बाद स्ट्रॉबेरी न लगाएं, क्योंकि उसके बाद जो है उसके ठंड शुरू हो जाती है, तो फिर उसके पौधे का विकास कम होता है और कम विकास के साथ साथ उसमें पत्तियां भी कम आती हैं, फूल भी कम खिलते हैं और फल का साइज भी छोटा रह जाता है, तो उपज भी आपकी उस पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
तो बेहतर है कि आप जितनी जल्दी लगा दें, सितंबर या अक्टूबर में अगर आप लगा पाते हैं तो निश्चय ही आपको बहुत अच्छी उपज प्रति पौधा चार सौ से पाँच सौ ग्राम भी फल मिल सकता है।
हम्म। हम्म। एक सवाल अ, मेरा भी है सर, मैं ये जानना चाहती हूँ कि जो स्ट्रॉबेरी की खेती अ, करते हैं, इतनी सारी जानकारी आपने दी है, तो उसके लिए जो सॉइल होती है, जो मिट्टी होती है, वो किस तरीके की होनी चाहिए और तुड़ाई के वक्त किन बातों का ख्याल रखना चाहिए?
देखिए, मिट्टी में सबसे आवश्यक बात यह है कि बहुत भारी मिट्टी इसके लिए नहीं होनी चाहिए, बहुत अच्छा जल निकास होना चाहिए, अन्यथा उसमें फाइटोफ्थोरा गलन शुरू हो जाती है।
तो सैंडी लोम सॉइल जो मानी जाती है सबसे उत्तम होती है, जिसका पीएच मान लगभग छः और साढ़े छः के लगभग होना चाहिए, सात से कम होना चाहिए। तो उस पर जो हमारे खाद्य तत्व हैं पौधे के लिए वो ज़्यादा उपलब्ध रहते हैं, तो ये ध्यान इस पर रखें। दूसरा, जो तुड़ाई की बात आपने की वो बहुत आवश्यक है कि आपने सारे काम बहुत अच्छे किए और तुड़ाई के टाइम अगर आप पिछड़ गए तो आपने जो जितनी भी मेहनत की वो सब आपकी बेकार हो गई।
हम्म।
तो इसकी जो तुड़ाई होती है वो रात को तीन चार दो तीन बजे से हम शुरू करेंगे, उसके लिए रोशनी की का भी इंतजाम रखना पड़ता है। और आपके डब्बे जो है साथ ही साथ पैक होते रहते हैं ताकि छः बजे जब आप जो मंडी खुले तो आपका उत्पाद जो है मंडी में पहुंच जाए।
हम्म।
तो ये बहुत आवश्यक बात है, क्योंकि अगर दिन के टाइम आप तुड़ाई करके रख देंगे तो फल का जो रंग होता है वो काला पड़ जाता है और फिर बाज़ार में आपको उतना अच्छा उसका दाम नहीं मिल पाता और वो जल्दी ख़राब भी हो जाता है।
बिल्कुल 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 सही। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने इतनी सारी जानकारी हमारे साथ साझा करी है और मधुमक्खी पालन को लेकर पूनम श्रीवास्तव जी ने भी काफ़ी दर्शकों के सवालों का जवाब दिया। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का हमारे साथ जुड़ने के लिए और जानकारी को साझा करने के लिए, दर्शकों के हर सवाल का जवाब देने के लिए। तो हमेशा से ही मैं हम इस कार्यक्रम के ज़रिए कई विषय लेकर आते हैं और उस पर आपके सवालों को लेते हैं और उनका जवाब भी देते हैं। अगले आने वाले जो अंक है उसमें हम आपको बता दें कि किन विषयों पर हम बात करेंगे, ये एक बार आपको जानकारी दे देते हैं। अगला विषय रहेगा पशुपालन में भारत सरकार की योजनाएं और साथ ही साथ मछली पालन। तो ये दो टॉपिक आने वाले अंक में आप देख पाएंगे और आप अपने सवाल या किसी भी तरीके की जो जानकारी है वो हमसे पूछ सकते हैं, अपने सवाल भेज सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं। हमारी ईमेल आईडी है hello Kisan two zero one five at the rate Gmail dot com. तो इस ईमेल आईडी पर आप हमें मेल कर सकते हैं, साथ ही साथ आप हमें कॉल भी कर सकते हैं। हमारा नंबर है, आपको बता दें, DD Kisan कॉल सेंटर पर आप कॉल कर सकते हैं एक आठ शून्य शून्य एक एक तीन शून्य छः शून्य। सोमवार से लेकर शनिवार तक आप सुबह छः बजे से रात दस बजे तक कभी भी कॉल कर सकते हैं DD Kisan के इस कॉल सेंटर पर। और साथ ही साथ अगर आप ये कार्यक्रम एक बार फिर से देखना चाहते हैं, एक बार फिर से ये जानकारी लेना चाहते हैं, तो आप आपके टेलीविजन स्क्रीन पर दिखाए जाने वाले इस क्यू आर कोड को स्कैन करके DD Kisan के यूट्यूब चैनल पर जाकर इस कार्यक्रम को एक बार फिर से देख सकते हैं और एक बार फिर से ये जानकारी ले सकते हैं। फिलहाल आज के इस खास कार्यक्रम में बस इतना ही। अगली बार फिर मिलेंगे नए विषय के साथ और साथ में होंगे विशेषज्ञ। फिलहाल हमें दीजिए इजाजत, नमस्कार।